हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम किसी चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आठ अप्रैल से। यस, आप सभी लोगों को पता ही है आठ अप्रैल से एक बहुत बड़ा बदलाव हमारे बाजार में होते हुए देखने को मिलने वाला है। इससे रिलेटेड एक छोटा सा अपडेटेड वीडियो कल के दिन भी मैंने आप लोगों को बताया था कि चार नए इंडेक्स या फिर इंडाइसेस एनएससी में हम लोग को शामिल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। तो ऑब्वियसली काफ़ी सारे लोगों ने भी कहा था कि सर इसके ऊपर डिटेल वीडियो बना दीजिए कि कौन-कौन से स्टॉक्स, कौन-कौन से इंडेक्स में क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे होने वाली है, कितना वेटेज यहाँ पे रहने वाला है। तो सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ पे डेफिनेटली कवर यहाँ पे करने वाले हैं। एंड हर एक सेक्टर का, हर एक इंडाइसेस का, इंडेक्स का एक बहुत बड़ा लीडर भी होता है। तो एक लीडर है, दो लीडर है, किसको सबसे ज़्यादा वेटेज मिला है, सारी चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप अभी हम लोग कवर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले चार इंडाइसेस है, उनमें से एक तो आप सभी लोगों को पता है टाटा ग्रुप से रिलेटेड हम लोग को इंडेक्स देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। तो वो आप सभी लोगों को पता है Nifty Tata group 25 cap करके नाम से हम लोग को ये इंडेक्स देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जिसमें आप यहाँ पे देख सकते हो कि टाटा ग्रुप के समवेयर अराउंड 10 से 11 कंपनी आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाएंगी। तो 10 से 11 कंपनियाँ कौन सी है वो अभी आप लोगों के सामने ही है। TCS, Tata motor, Titan, then Tata steel, Trent, Tata consumer, Tata power, IHCL की बात करें, टाटा मोटर, डीवीआर वो तो अभी टाटा मोटर के अंदर ही शामिल हो जाएगा, एंड टाटा लेक्सी। सो अगर हम वेटेज की बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ज़्यादा वेटेज किसको मिला है, टीसीएस को मिला है पच्चीस परसेंट, then Tata motor को सोलह परसेंट, टाइटन की बात करें तो पंद्रह, स्टील की बात करें तो बारह, ट्रेंट की बात करें तो आठ, फिर उसके बाद कंज्यूमर की बात करें तो छः, पावर की भी बात करें तो छः, then IHCL की बात करें तो पाँच, D V R three and Tata Elxsi भी थ्री। सो ये जो भी मार्केट का हम लोगों को ये वेटेज देखने को मिल जाता है वो किस हिसाब से देखने को मिल जाता है, फ्री फ्लोट। फ्री फ्लोट मतलब क्या? हाँ, जैसे कि अगर आप देखा गया तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में एक रहता है प्रमोटर के पास एंड दूसरा रहता है नॉन प्रमोटर होल्डिंग, ठीक है। इसमें इंस्टीट्यूशंस भी यहाँ पे आ जाते हैं। सो प्रमोटर के पास जितने शेयर्स होते हैं, ठीक है, वो तो ट्रेड होते नहीं है। बाकी के जो शेयर्स है नॉन प्रमोटर होल्डिंग, उसी को फ्री फ्लोट यहाँ पे बोला जाता है। अरे वो हम बोलते हैं ना seventy five to twenty five का रेशियो रहना चाहिए। सो पचहत्तर परसेंट प्रमोटर के पास रहता है, पच्चीस फ्री फ्लोट में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। तो यूजुअली जितना ज़्यादा हम लोग को ये फ्री फ्लोट के हिसाब से चीज़ें चलते हुए देखने को मिल जाती है, उसी हिसाब से ये वेटेज यहाँ पे दिए जाते हैं। यही पॉइंट फिलहाल तो एक्सप्लेन करके यहाँ पे रखा हुआ है। सो टाटा ग्रुप के जो स्टॉक्स थे उनका वेटेज अभी मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिया है, आप चाहो तो इनको यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। खास करके जो वेटेज है, बड़ा वेटेज की बात करें तो पहले तीन चार स्टॉक से रिलेटेड ही हम लोग को ज़्यादा देखने को मिल रहा है। टीसीएस तो काफ़ी ज़्यादा है, आप चेक कर सकते हो। बाकी Tata motor, Titan, Tata steel almost same level पे हम लोग को फिलहाल तो देखने को मिल रहे हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो Nifty 500 multi cap infrastructure 50 30 20। सो ये भी एक हम लोग को इंडेक्स इंडाइसेस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो ऑब्वियसली इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड है, कौन से स्टॉक्स है, कितने स्टॉक्स है, तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो 75 स्टॉक्स हम लोग को इसमें देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। बट ऑब्वियसली कुछ टॉप लेवल के स्टॉक्स को हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। Again same concept, free float market cap के हिसाब से ही ये वेटेज हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप चेक कर सकते हैं fifty percent, thirty percent, twenty percent, इस हिसाब से ही यहाँ पे वेटेज देते हुए देखने को मिल रहा है। फिफ्टी मतलब फिफ्टी बोले तो लार्ज कैप फिफ्टी, थर्टी बोले तो mid cap thirty and twenty percent क्या रहेंगे, स्मॉल कैप रहेंगे। सो वो कौन कौन से स्टॉक्स है, तो चलिए उनको चेक कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, लिस्ट अभी आप लोगों के सामने यहाँ पे ओपन कर दी जा चुकी है। ठीक है, इसमें बार बार चीज़ें चेंज होती रहेगी। सबसे ज़्यादा वेटेज तो आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाएगा एल एन टी का। ठीक है, एल एन टी में तो वैसे तो प्रमोटर ही नहीं है, तो एक बहुत बड़ा फायदा देखने को मिल जाता है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर में देखा गया तो एल एन टी का ही नाम यहाँ पे सामने आना चाहिए, तो इसी को नंबर वन दिया जा चुका है। देन रिलायंस इंडस्ट्री का नाम है दस परसेंट सेकेंड नंबर पर आप देख सकते हो। उसके बाद भारती एयरटेल का नाम हम लोग को देखने को मिल रहा है नियर बाय सेवन परसेंट के आसपास। एंड उसके बाद के जितने भी है बहुत ही lower level, three percent, two percent, two point nine three, two point six, two point five, two point four, two point two, तो वो कौन से है, एन टी पी सी है, देन मैक्स हेल्थ केयर देखने को मिल रहा है, पावर ग्रिड है, अल्ट्राटेक सीमेंट है, अल्ट्राटेक सीमेंट ऊपर जाइए था बट चले कोई बात नहीं, इंडियन होटल है, ओ एन जी सी है एंड देन अदानी पोर्ट जैसी कंपनी भी थोड़ी ऊपर यहाँ पे चाहिए थी। सो इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो ओवरऑल हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं मैक्सिमम जो वेटेज है वो पहले दो को ही आप कहोगे तो भी चलेगा, चलो ज़बरदस्ती से ऐड करना है तो एयरटेल को भी ऐड कर सकते हो। L N T and Reliance industry का ही भारी वेटेज हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो, ठीक है दोस्तों, हम कह सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड भी डेटा आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिया जा चुका है। नेक्स्ट भी देखा गया तो बिल्कुल वैसा ही है, सिर्फ एक ही नाम का चेंज है, वो है मैन्युफैक्चरिंग। मतलब Nifty 500 multi cap India manufacturing 50 30 20, 50 30 20 आप सभी लोगों को समझ में आ ही गया होगा। यस, 50% इसमें लार्ज कैप रहेंगे, thirty percent mid cap and twenty percent small cap हम लोग को देखने को मिलने वाले। बट मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड अगर देखा गया तो यहाँ पे भी लगभग 75 हम लोगों को स्टॉक्स देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। बट इसमें से जो टॉप वेटेज हम लोग को देखने को मिल रहा है टॉप 10 का, तो उसी को अभी हम लोग स्टडी यहाँ पे कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग वाला डेटा ओपन कर लिया है। तो टॉप 10 स्टॉक आप लोगों के सामने वेटेज के हिसाब से तो देख सकते हैं सबसे बड़ा वेटेज है रिलायंस, एकदम ही हाईएस्ट लेवल पे 10% से भी ऊपर। उसके बाद के जो सेकंड है सीधा आप देख सकते हैं 4.93 मतलब बिलो 5 है। ठीक है, उसके बाद 4.86, 4.77, 4.25, 3, 2, ढाई, सवा दो, सवा दो, सवा दो के आसपास हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो मैन्युफैक्चरिंग की भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, रिलायंस काफ़ी ज़्यादा हायर लेवल पे हम लोग को देखने को पड़ा है। इंफ्रास्ट्रक्चर में भी रिलायंस का योगदान 10% तक का वेटेज के हिसाब से बताया यहाँ पे जा चुका है। निफ्टी 50 में भी रिलायंस आपको पता है HDFC के बैंक के बाद सबसे बड़ा वेटेज लेकर यहाँ पे चलता है। इसलिए हम लोगों ने देखा है कि रिलायंस जिस हिसाब से भागता है, गिरता है, इंडेक्स के ऊपर, निफ्टी 50 के ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर या फिर तेज़ी लेकर आ जाता है। ऑब्वियसली वो डिपेंड करता है कि अगर वो भाग रहा है तो या फिर गिर रहा है करके। सेकंड बात करेंगे तो कौन है भाई, महिंद्रा एंड महिंद्रा, वो हम लोग को देखने को मिल रहा है नियर बाय फाइव परसेंट के आसपास। उसके बाद सन फार्मा हम लोग को देखने को मिल रहा है, ठीक है। देन टाटा मोटर का नाम आ रहा है four point seven seven, Maruti Suzuki है 4.25, ठीक है। हम मैन्युफैक्चरिंग की बात करें, टाटा स्टील सवा तीन परसेंट, बजाज ऑटो ढाई परसेंट के आसपास, डॉक्टर रेड्डीज सवा दो परसेंट, सिप्ला सवा दो and J S W steel सेम सवा दो के आसपास 2.18 के आसपास। तो ये हो गया मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड। बट मैन्युफैक्चरिंग में भी अगर देखा गया तो एक ही बड़ा प्लेयर नज़र यहाँ पे आ रहा है जिसको बड़ा वेटेज दिया जा चुका है, वो है Reliance industry near by ten percent के हिसाब से। ऑब्वियसली ये वेटेज सर किस हिसाब से दिए जाते हैं, तो दोस्तों इसका फॉर्मूला होता है, जैसे मैंने कहा फ्री फ्लोट के हिसाब से, वेटेड एवरेज के हिसाब से ये सारी चीज़ें कैलकुलेट यहाँ पे की जाती है। तो अपना कोई मन से नहीं होता है कि चलो इसको नंबर वन बना दे, अच्छा इसको हटाकर नंबर टू बना दे, इसको फाइव बना दे, ऐसा नहीं होता है। फॉर्मूला के हिसाब से यहाँ पे चलना पड़ता है। तो चलिए ठीक है दोस्तों, मैन्युफैक्चरिंग वाला डेटा भी यहाँ पे कवर हो ही गया। अभी आ जाते हैं आखिरी पॉइंट के ऊपर, वो है Nifty mid small health care. ठीक है, तो नाम से ही पता चल जाता है कि भाई इधर मिड कैप भी है, स्मॉल कैप भी है, एंड हेल्थ केयर से रिलेटेड आपको कंपनीज देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। सो हेल्थ केयर सेक्टर से रिलेटेड अगर देखा कि तो इसमें कुल मिला के तीस स्टॉक्स हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। बट इसका वेटेज के हिसाब से टॉप टेन कौन से स्टॉक्स है, चलो उसके ऊपर भी थोड़ा सा फोकस कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे हेल्थ केयर के ऊपर। सो टॉप टेन की बात करेंगे तो नंबर वन पे कौन है, मैक्स हेल्थ केयर हम लोग को देखने को मिल रहा है। ऑब्वियसली हॉस्पिटल के इसमें अगर देखा गया तो Apollo and Max health care बहुत बड़ा नाम देखने को मिल जाता है, 14.26% एकदम ही बड़ा वेटेज है। सेकंड नंबर का कौन है, लुपिन। लुपिन अगर देखा गया तो कितना, नौ सवा नौ परसेंट के आसपास है। ठीक है, काफ़ी डिफरेंस है फर्स्ट एंड सेकंड में। देन अरविंदो फार्मा की बात करेंगे सवा सात परसेंट के आसपास। एल्केम लैब की बात करेंगे तो ऑलमोस्ट छः परसेंट छः के नीचे ही है, बट फिर भी फोर्टिस की बात करेंगे तो पाँच, इप्का लेबोरेटरीज की बात करेंगे three point nine two, Mankind pharma की बात करेंगे जो अभी अभी जस्ट लिस्ट हुआ है नियर बाय फोर परसेंट के आसपास, वही three point nine one. Laurus lab की अगर बात करेंगे तो साढ़े तीन के करीब। अबॉट इंडिया जो कि बहुत ही महंगा स्टॉक नजर आ जाता है प्राइस के हिसाब से, बीस बाय पच्चीस हज़ार के बीच में रहेगा। एंड देन अगर हम लोग बात कितना है उसका three point three nine. And Glenmark pharma इसका कितना है three point three eight. So definitely ये टॉप जितने टेन कंपनीज थी वो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दी है। अगर आप ये पूछ रहे हो कि ये थर्टी सेवेंटी फाइव आप बोल रहे हो वो कहाँ पे लिखा हुआ है, सो आपको एन एस सी के वेबसाइट के ऊपर जाके ये सारी चीज़ें डाउनलोड करनी पड़ेगी, जैसे कि अभी मैंने आप लोगों को बताया। ये देखिए, थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, आप चेक कर सकते हैं। Nifty mid small health care की बात यहाँ पे की है, तो यहाँ पे अगर आप पढ़ने जाओगे तो आपको ये पूरा डेटा देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है नंबर ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट्स, कितने हम लोग को स्टॉक इसमें देखने को मिल जाते हैं, थर्टी। सो इंफ्रा का अगर आप चेक करोगे, अभी मैन्युफैक्चरिंग का चेक करोगे तो यहाँ पे आपको सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव ऐसा देखने को मिल जाएगा। टाटा के इसमें देखोगे तो दस ग्यारह ऐसे आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। एंड इसका रीबैलेंसिंग का भी अब टाइम यहाँ पे लिखा हुआ है, सेमी एनुअली हम लोग को ये रीबैलेंस भी होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। मतलब आप कह सकते हैं कि साल में दो बार इसमें हम लोग को बदलाव होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो फ्री फ्लोट के हिसाब से वेटेज कैसे ऊपर नीचे होते हैं उस हिसाब से हम लोग को इसमें कौन स्टॉक आएगा कौन नहीं आएगा, किसमें वेटेज ऐड होगा लेस होगा, वो सारी चीज़ें हम लोग को निर्भर रहती हुई देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, एक अपडेट वाला वीडियो आप लोगों को चाहिए था वो यहाँ पे मैंने कवर कर लिया। आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, नॉलेजेबल लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।